प्रदेश सरकार की अभियान शक्ति के तहत महिला सशक्तिकरण के अंतरगत एक दिन की थाना ध्यक्ष बनी स्कूली छात्रा प्राची यादव थाना ध्यक्ष ने सुनी फर्यादियों की शिकायत पर सड़कपर की वाहन चेकी मैं अभी शुकावबत थाने में बैटी हुई हूई हूँ और एक थाना द्यक्ष के रूप में एक दिन के लिए मुझे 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 बहुत खुशी हो रही है यहां बैटकर ऐसा मुखा बहुत ही कम लोगों को मिलता है और यह बहुत अच्छा मुद्दा भी है अभी हमारे यहां पर महिला सशक्ति करण का मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मैं तो बस अपने स्कूल से घर जा रही थी तो रास्ते में मुझे ऐसा चो सर मिले और ऐसा ही लोग मिले मतलब अंकल वगरा इन लोगों ने मुझे बोला मैं मास्क लगाई थी प्रॉपर तरीके से तो चलें तो फिर मैंने बोला कि हां मैं देशियन स्कूल शुकावबाद की शात्राओं काक्षा ग्यारभी गड़ितवर की शात्राओं मैं मुझे आज ठाने में याँ पे महिलाओं की समस्याओं को जादा सुनने को मिलाए महिलाए हमारे समाज में उनका बहुत पीड़न हो र आज स्रीमान वरिस पुलिस से देख से मोधे फिरोजाबाद के आदेशान उसार सुबह हम लोग एटा रोड़ पर चेकिंग कर रहे थे तब ही हमको एक लड़की मास्क लगाए वे पाती ने जराई और हम जब मास्के लिए कह रहे थे तो उसने भी हम लोगों महिलाओं से क कि आपको मास्क लगाना चाहिए कानून का पालन करना चाहिए हमको बहुत अच्छा लगा हमने उनी संबंद में कुमारी पराची से कहा कि एक दिन के लिए मापको एसो बनाना चाहते है रहे उसके संबंद में महिलाओं के संबंद में अच्छे मार्ग दरसन हे तो महिलाओ के लिए उनको थाने पर आगा उनकी समस्या सुनिये और उनको दिसानीर देजेगा हम लोगों के इस तरह से और अच्छा हम कर सकते हैं उसी के प्रिपेक्स में कुमारी प्राची यादव यहां पर आई और एक दिन के सो के रूब में उनका कारिय बहुत अच्छा चल रहा है बड़ा अच्छी तरह से महिलाओ की समस्या सुन रही है और उनके निदान के हैतू सभी उपनी इक्ष्रगणों को उन्होंने दिसानीर देती है उनके आधियसा रूज चार जो चार प्रारतना पांच प्रारतना महिलाओ के आए हैं उनको उचित कारवे है तो इनको से मैं देखा जा सकता है